हेलो दोस्तों, Vijay Academy में आपका स्वागत है और आज हम आपसे बात करने वाले हैं pedagogy पर। साथ ही साथ जिन्होंने अभी भी MP Pariksha सफलता की ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो आप डाउनलोड कर लीजिए। व्यापम के द्वारा आयोजित सभी परीक्षाएं, चाहे वर्ग एक हो, वर्ग दो, M P S I, M P कांस्टेबल, इन सब की इस ऐप के माध्यम से आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। इसमें पचास हज़ार से भी अधिक प्रश्न जिनका आप निःशुल्क लाभ ले सकते हैं। साथ ही साथ आप ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी इसकी बाय कर सकते हैं और अगर आप इस टेस्ट सीरीज को बाय करते हैं और अगर हमारे ये code V I J L A B H fifty VIJLABH50 को अप्लाई करेंगे तो आपको जो दो सौ तीस की टेस्ट सीरीज है एक सौ पंद्रह रुपये में मिल जाएगी, आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ में मिल जाती है। और, और इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। इसके डिस्क्रिप्शन में, हमारे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक है, इस ऐप को आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप इसे गूगल प्ले से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं आज के हमारे महत्वपूर्ण टॉपिक पर। और अभी भी जिन्होंने ये बुक आप जीत सकते हैं, ये बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र की बुक है, ये पूरे के पूरे थ्योरी को कवर करती है। साथ ही साथ इस पे छह सौ पचास से भी अधिक प्रश्न इसके अंदर दिए गए हैं। ये बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र की एक अच्छी पुस्तक है, अग्रवाल एग्जाम कार्ड की बुक है। इसे आप चाहे तो ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में हमारे लिंक है वहां से भी इस बुक को बाय कर सकते हैं। और आपको वीडियो को, जो भी हमारा वीडियो उसे शेयर करना है और एक लकी विनर को यह बुक उसके घर पे निःशुल्क में भेज दी जाएगी और आपको शेयर किया हुआ वीडियो इस नंबर पर भेजना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी क्लास। आज हम आपसे बात करने वाले हैं पाठ्य पुस्तक पर। देखिए पाठ्य पुस्तकें क्या होती हैं, वर्क बुक क्या होती है। आज का जो हमारा वीडियो है वो पाठ्य पुस्तक पर है। देखिए सबसे पहले तो क्या बता दें आपको कि जो पढ़ाई की सबसे अगर महत्वपूर्ण अगर कोई चीज़ होती है तो पाठ्य पुस्तकें सबसे अधिक महत्वपूर्ण होती है। और साथ ही साथ पाठ्य पुस्तकों के साथ पढ़ाई करना, जो आप बचपन से ही आपको भी पता है कि आप किताबों के माध्यम से ही पढ़ाई करते आ रहे हैं, तो यह सबसे अधिक प्रचलित विधि है। यही लिखा है यहाँ पर कि पाठ्य पुस्तक विधि शिक्षण की सबसे अधिक प्रचलित विधि है। यह बात आपको भी पता है कि आपने भी जब से पढ़ाई स्टार्ट की है आप हमेशा किताबों को पाठ्य पुस्तकों के माध्यम से ही पढ़ाई ही करते हैं। यही लिखा है इसके अंदर। इसके अंदर आपको बस और अगर मैं कुछ बात बताऊं तो जो मुख्य बात है वो यही है कि सबसे पहली बात तो ये सबसे अधिक प्रचलित विधि है। और साथ ही साथ इसके अंदर दो चीज़ें, दो कॉन्सेप्ट और चलते हैं। एक तो होता है कि जो अगर आप क्लास में हैं, आप एक स्टूडेंट होता है क्लास में और एक टीचर होते हैं, तो कई बार क्या होता है कि कोई पार्ट होता है कि वो टीचर के द्वारा पढ़ दिया जाता है और जितने भी स्टूडेंट होते हैं वो सुनते हैं क्लास में बैठकर, या कई बार क्या होता है कि बारी बारी से स्टूडेंट को वो चैप्टर पढ़ना होता है और टीचर, शिक्षक जो या टीचर होते हैं वो सुनते हैं। तो बस यही लिखा है यहाँ पर।
कि आजकल कुछ विद्वानों द्वारा इस विधि को तुम पढ़ो मैं सुनूं या तू पढ़ विधि के नाम से भी पुकारा जाता है, जो कि इसका विकृत रूप है, क्योंकि छात्र बारी बारी से पढ़ते हैं और शिक्षक सुनता है अथवा शिक्षक पढ़ता है तो छात्र सुनते हैं। इस प्रकार पुस्तक का प्रयोग करने को पाठ्य पुस्तक विधि नहीं कहा जाता है। ये बात तो आपको बता दी है मैंने। तो बस आपको अगर कुछ नोट करना है तो आप इसको नोट कर सकते हैं। एक तो यह लाइन नोट कर लीजिए कि पाठ्य पुस्तक विधि शिक्षण की सबसे अधिक प्रचलित विधि है और इसके अंदर तुम पढ़ो मैं सुनूं या तू पढ़ विधि के नाम से भी इसे पुकारा जाता है। इतना ही नोट कर लीजिए आप, आपको याद आ जाएगा। इसके ज़्यादा आपको नोट करने की आवश्यकता नहीं है। शॉर्ट में नोट्स बनाते चलिए ताकि एग्जाम के टाइम आपका रिवीजन हो सके। और अभी भी जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी वीडियोस हम डालें उसका तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और शेयर करने वाले जो भी लकी विनर होगा, कोई एक लकी विनर ये बुक जीत सकता है। और आपको क्या करना है, ये वीडियो को शेयर किया हुआ स्क्रीनशॉट इस नंबर पर भेज देना है। अब बात करते हैं हम आगे, तो देखिए पाठ्य पुस्तक आपको समझ में आ गई होंगी क्या होती है अभी, और हम इसको डिटेल में पाठ्य पुस्तक पे बात करते हैं कि देखिए जो पाठ्य पुस्तक होती है सबसे पहले तो ये क्या होता है, देखिए जो भी मानव का ज्ञान है, उसका जो अनुभव है, उसके जो विचार होते हैं, ये सभी का एक संचित साधन होती है। मतलब इन सभी को मिलके एक पुस्तक बनती है। जो आपका अनुभव है, जो आपका ज्ञान है, जो आपके विचार हैं, इन सभी को जब एक जगह इकट्ठा करके अगर कोई चीज़ बनाई जाती है तो वो पाठ्य पुस्तकें होती हैं। मानवीय ज्ञान के संचय के साथ उसके संचार का साधन भी पुस्तकें होती है। अब आपको क्या नोट करना है, आपको इसमें ये नोट कर लीजिए, ये वाला जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ पॉइंट पाठ्य पुस्तक का अर्थ, ये नोट कर लीजिए। केवल आप जो मैं हाईलाइट कराते जाता हूँ, काफ़ी सारे स्टूडेंट नोट्स बनाते हैं और वो मुझे भेज भी देते हैं व्हाट्सएप पे, तो आप भी नोट्स बना रहे हैं तो आप मुझे भेज सकते हैं। अब बात करते हैं हम डेफिनेशन पोर्शन पे क्या क्या इसकी परिभाषाएं, महत्वपूर्ण परिभाषाएं काफ़ी सारी। हेरोलिकर की अगर हम बात करें तो हेरोलिकर ने क्या कहा है, ज्ञान, अनुभव, भावनाओं, विचारों, प्रवृत्तियों और मूल्यों के संचय का साधन पाठ्य पुस्तक है। मतलब आपका जो भी ज्ञान है, जो अनुभव है, जो आपकी भावना है, आपकी विचार, आपकी प्रवृत्तियाँ, जब इन सभी और जो मूल्य है, इन सभी को मिलाकर जो बनता है वो क्या होती है, पाठ्य पुस्तकें होती हैं। हेरोलिकर की ये डेफिनेशन है, आईएमपी डेफिनेशन है, पूछी भी गई है तो जरूर इसे नोट कर लें आप, डेफिनेशन कई बार पूछी जाती है। अब बात करते हैं अगले डेफिनेशन पर। हाल क्वेफ्ट की अगर हम बात करें डेफिनेशन की, तो पाठ्य पुस्तक के अनुदेशीय अभिप्रायों के लिए व्यवस्थित किया गया एक प्रजातीय चिंतन का अभिलेख है। ये डेफिनेशन भी पूछी गई है।
तभी मैंने यहाँ पर इसे स्लाइड में शामिल किया, तो नोट कर लीजिए आप इसे भी। हालक्वेस्ट की है कि पाठ्य पुस्तकें अनुदेशीय अभिप्रायों के लिए व्यवस्थित किया गया एक प्रजातीय चिंतन का अभिलेख है। अब आपको जो हालक्वेस्ट की डेफिनेशन के दो महत्वपूर्ण वर्ड में अगर आपको बता दूं तो एक तो अनुदेशीय वर्ड याद कर लीजिए आप इसके डेफिनेशन में, और साथ ही साथ एक प्रजातीय चिंतन का अभिलेख, बस इतना ही, ये दो वर्ड याद कर लीजिए। अगर डेफिनेशन पूछी जाती है तो आपको वहां पर याद आ जाएगा हालक्वेस्ट का नाम आराम से कि अनुदेशी की बात करते हैं, साथ ही साथ प्रजातीय चिंतन के अभिलेख की बात करते हैं। अब बात करते हैं हम अगली डेफिनेशन पर। बेकन की डेफिनेशन क्या कहती है? पाठ्य पुस्तक कक्षा कक्ष के प्रयोग के लिए निर्धारित किया गया एक प्रजातीय चिंतन का अभिलेख है। देखिए अब अगर आपको यहाँ कंफ्यूजन होगा कि यहाँ भी प्रजातीय चिंतन का अभिलेख कहा है बेकन ने भी, और साथ ही साथ हालक्वेस्ट ने भी यहाँ पर प्रजातीय चिंतन का अभिलेख कहा है, तो दोनों के अंदर सिमिलरिटी, और ये अगर दो ही ऑप्शन में आपके होंगे तो फिर आप कंफ्यूजन हो जाएंगे। तो फिर आपको जो महत्वपूर्ण वर्ड है वो याद रखना पड़ेगा दोनों में डिफरेंस के लिए। अनुदेशीय अभिप्राय, ये आप हालक्वेस्ट के लिए याद रखेंगे, अनुदेशीय अभिप्राय। और साथ ही साथ अगर हम बेकन की बात करें तो आपको क्या करना पड़ेगा, कक्षा कक्ष में प्रयोग याद करना पड़ेगा। तो ये थी बेकन की डेफिनेशन। बात करिए, नोट कर लीजिए आप, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है सारी की सारी, इसलिए मुझे इतनी सारी डेफिनेशन शामिल करना पड़ी है। और देखिए काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे भेज चुके हैं, आप कभी भी भेजें, मान लीजिए आपने कभी भी वीडियो शेयर करके अगर आप उसके स्क्रीनशॉट जो भेजते जाते हैं तो बिल्कुल हमारे पास उनका रिकॉर्ड मेंटेन होता जाता है। तो जो लोग अभी भी नहीं भेज रहे भेज दीजिए आप, आपको बुक भेज दी जाएगी फ्री में, आपके घर बुक आ जाएगी। लांगे की डेफिनेशन की बात करें तो क्या कहती है, पाठ्य पुस्तक है किसी अध्ययन की प्रमुख शाखा के लिए एक मानक पुस्तक है। ये पूछा गया है, ये डेफिनेशन आईएमपी है, याद कर लीजिए। लांगे की डेफिनेशन में मानक पुस्तक है जो एक उसका वर्ड है वो आप नोट कर सकते हैं, प्रमुख शाखा और एक मानक पुस्तक है। हम आपको इसलिए ऐसा बताते हैं ताकि ये डेफिनेशन याद रखी जा सके। तो आप एक एक दो दो वर्ड पकड़ के चीज़ों को याद रख सकते हैं डेफिनेशन को। अब बात करते हैं अगली महत्वपूर्ण डेफिनेशन पे, एनसाइक्लोपीडिया ऑफ एजुकेशन रिसर्च की डेफिनेशन है। ये डेफिनेशन से आपको काफ़ी अच्छे से पाठ्य पुस्तकों के बारे में समझ में आ जाएगा। एनसाइक्लोपीडिया ऑफ एजुकेशन रिसर्च की डेफिनेशन है, ये कहती है कि आधुनिक तथा प्रचलित अर्थ में पाठ्य पुस्तकें सीखने वाला साधन है जिनका प्रयोग विद्यालय कॉलेजों में अनुदेशन कार्यक्रम को परिपूरित करने के लिए किया जाता है।
सामान्य अर्थ में जो पाठ्य पुस्तकें होती है क्या होती है, मुद्रित होती है, इनकी जिल्द मजबूत होती है और जो भी बच्चा सीखना चाहता है उसके हाथों में होती है। देखिए आप सभी को जब भी आप स्कूल में पढ़ते थे सबके पास अपनी अपनी पुस्तकें होती थी, आपकी पुस्तकें मुद्रित मतलब प्रिंटेड होती थी, साथ ही साथ वो जिल्द होती थी ताकि किताबें फटे ना। यही कहती है एनसाइक्लोपीडिया ऑफ एजुकेशन रिसर्च की डेफिनेशन। तो आपको ये डेफिनेशन तो ऐसे ही याद हो गई होगी कि एक तो बड़ी सी डेफिनेशन है वो पूरा आपको कि भाई एक बुक होती है वो जिल्द वाली होती है, मजबूत बुक होती है, प्रिंटेड होती है, सबकी अपनी अपनी बुक होती है, सबके हाथों में अपनी अपनी बुक होती है। ये डेफिनेशन किसकी है, एनसाइक्लोपीडिया ऑफ एजुकेशन रिसर्च की। बात करते हैं अब अगली डेफिनेशन पे। तो अब आपको मेरे हिसाब से इसमें अगर कुछ नोट करना है तो आप क्या नोट कर सकते हैं, पाठ्य पुस्तकें मुद्रित होती है, जिल्द मजबूत होती है, सीखने वाले के हाथों में सोफा सौंपा जाता है। यही आप नोट कर लीजिए, इतने में ही आपको डेफिनेशन वहाँ पर याद आ जाएगी आसानी से। बात करते हैं हम अगले डेफिनेशन पे। American text book publisher institute की डेफिनेशन है। ये क्या कहती है कि जो पाठ्य पुस्तक है विद्यालय या कक्षा हेतु छात्र तथा शिक्षक के प्रयोग के लिए विशेष रूप से तैयार की जाती है। मतलब जो स्टूडेंट और टीचर दोनों के लिए ये प्रयोग के लिए क्या विशेष रूप से तैयार की जाती है, जिसमें एकाकी विषय या घनिष्ठ रूप से संबंधित विषयों की पाठ्य पुस्तकों को प्रस्तुत किया जाता है। यह अमेरिकन टेक्स्ट बुक पब्लिशर की डेफिनेशन है। आपको इतनी सारी हम डेफिनेशन और साथ ही साथ इतना आशय और उसके क्या महत्व है ये सब क्यों पढ़ा देते हैं, ताकि कोई सा भी क्वेश्चन कितना भी घुमा के आपसे पूछा जाएगा आप आसानी से बना लेंगे। अब बात करते हैं हम अगले पॉइंट पर। देखिए जो प्रत्येक पाठ्य पुस्तक जो होती है वो प्रत्येक पुस्तक क्या होती है, पाठ्य पुस्तक नहीं होती है, केवल वही पाठ्य पुस्तक कहलाती है जो कि आपका जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग उसे बनाया जाए, तो आप उसे ही पाठ्य पुस्तक कहेंगे जो आपके सिलेबस के अनुसार, जो आपके पाठ्यक्रम के अनुसार बनाई जाती है वही पाठ्य पुस्तकें कहलाती हैं। अब बात कर रहे हैं हम उसके कि पाठ्य पुस्तक के क्या-क्या उद्देश्य होते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो आपको ये पता है कि पाठ्य पुस्तकों की सहायता से आपको क्या होता है, ज्ञान प्राप्त होता है। यही लिखा है कि आपको ज्ञान प्राप्त होता है। और बात करते हैं अब हम इसके महत्वपूर्ण उद्देश्यों की। देखिए ये क्या करता है कि जो भी स्टूडेंट है उसके ज्ञान की सीमा को क्या करता है, विस्तार देता है, मतलब बढ़ाता है, उसके ज्ञान को प्रैक्टिकल बनाता है। साथ ही साथ उसका जो बालक के वो विषय विविधता एवं उसकी शैली विभिन्नता से क्या कराता है, परिचय कराता है, उसकी कल्पना शक्ति को विकसित कराता है। देखिए आपको क्या करना है, आपको कुछ भी यहाँ नोट करने की आवश्यकता नहीं, एक ही बार आप सुन लेंगे तो आपको याद हो जाएगा कि किताबें क्या होती है। एक तो आपके ज्ञान को बढ़ाती है, आपकी कल्पना शक्ति को विकास करती है, आपने जो भी आपके पास नॉलेज है उसको प्रैक्टिकल बनाती है, तो आपको जो विषय की विविधता है उसकी जो शैली उससे परिचय कराती है।
तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें ऐसे ही इसको नोट करने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। आप में मतलब खुद से पढ़ने की के मतलब आप खुद पढ़ें, स्वाध्याय करें, इसकी रुचि उत्पन्न करती है। साथ ही साथ क्या करती है, आप में विवेक पैदा करती है। ये बताती है कि क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या उचित है, क्या अनुचित है, क्या शुभ है, क्या लाभ है। ये सब चीज़ें आपको किताबों के माध्यम से प्राप्त हो जाती है। तो नोट करने का कुछ भी यहाँ पर मेरे हिसाब से नहीं है, आपको ऐसे ही याद हो जाएगा। केवल बस एक हेडिंग डाल लीजिए कि पाठ्य पुस्तक के क्या उद्देश्य होते हैं, तो बस एक लिख लीजिए ज्ञान प्राप्त करने के लिए होती है। साथ ही साथ मेरे हिसाब से और कुछ भी आपको नोट करने की आवश्यकता नहीं है, आपको याद हो जाएगा। ये वाला पॉइंट जरूर नोट कर सकती है कि विवेक पैदा करती है और ये सेल्फ स्टडी के प्रति रुचि उत्पन्न करती है। सब सारे पॉइंट आप आसानी से वहाँ पर भी अगर आएंगे तो ऑप्शन को देख के समझ जाएंगे आप, तो नोट करने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। अब अगर हम बात करें पाठ्य पुस्तक के क्या लाभ होते हैं, तो देखिए पाठ्य पुस्तक के क्या लाभ होते हैं, आप ही सोच सकते हैं कि क्या लाभ होंगे। एक तो आपको भैया नॉलेज को बढ़ाती है, ज्ञान बढ़ाती है, बिल्कुल यही इसके होते हैं। साथ ही साथ क्या होता है, जो टीचर होते हैं उसको विषय सामग्री संबंधी तैयारी नहीं करना पड़ती है। मतलब एक टीचर है तो उन्हें ये नहीं सोचना पड़ता कि मुझे क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, सब किताबें उनके पास रहती है, प्रिंटेड किताबें होती हैं, तो वो उन्हें देख लेते हैं कि आज मुझे ये टॉपिक पढ़ाना है और वो पढ़ा देते हैं। तो उनको कोई विशेष प्रकार की कोई सामग्री, विशेष सामग्री तैयार नहीं करना पड़ती है। ये लाभ है एक तो। साथ ही साथ या अगर कोई मतलब आप स्टूडेंट है और अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आती है तो आप क्या करते हैं, उस किताब को पढ़कर समझ सकते हैं, ये इसका लाभ है। साथ ही साथ जो भी सब्जेक्ट है उसको आप बहुत ही अच्छे से इसमें समझाया जाता है। मान लीजिए जैसे सामाजिक विज्ञान है तो आप उसको भौगोलिक, ऐतिहासिक, सामाजिक, राजनीतिक सभी चीज़ों को अच्छे से समझाया जाता है। इसी प्रकार जैसे गणित और विज्ञान है तो उसके फॉर्मूले, उसकी क्या उदाहरण है, उसको आदि को काफ़ी अच्छे से किताबों में समझाया जाता है। तो इससे आपको बहुत अधिक सहायता मिलती है, यही लिखा है यहाँ पर। और अगर आप किसी दिन आपने छुट्टी मार दी है स्कूल कॉलेज या आप नहीं गए तो आप क्या कर सकते हो, उनको उस दिन का कार्य को आप क्या कर सकते हो, उन पुस्तकों के माध्यम से पूर्ण कर सकते हो। तो देखिए आपको कुछ भी नोट करने का नहीं है, केवल एक बार सुनने का है और आप आसानी से आपसे वहाँ पर किसी भी प्रकार का कुछ भी पूछा जाएगा आप आसानी से ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर लेंगे। लेकिन पढ़ना बहुत ज़रूरी है। एक बार अगर आप डिटेल में पढ़ लेते हैं तो फिर उससे संबंधित कितना भी क्वेश्चन कैसा भी पूछा जाए आप आसानी से पूरा कर लेते हैं। इस विधि द्वारा शिक्षक निर्दिष्ट कार्य को पूरा करने में समर्थ हो जाता है। और ये जो पाठ्य पुस्तकें होती है छात्रों को लक्ष्य करके लिखी जाती है, मतलब एक बच्चे के अकॉर्डिंग बनाई जाती है कि कितने स्तर का बच्चा है, बच्चा दसवीं का है तो उसकी बुक पुस्तकें अलग होती है, पाँचवीं के बच्चे की किताब का स्तर अलग होता है, तो बच्चों को ध्यान में रख के बनाई जाती है ताकि वो उनके लिए क्या हो, लाभकारी हो, उनके लिए यूज़फुल हो।
और एक जो शिक्षक को पाठ्यक्रम देखने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, पाठ्य पुस्तकें जो होती हैं वो क्या होती है, जो भी आपका सिलेबस उसके अनुसार बनाई जाती है। तो अब आपको पाठ्य पुस्तक के क्या लाभ हैं ये अच्छे से समझ में आ चुके हैं। एक तो आपके नॉलेज को बढ़ाती है, टीचर को कोई विशेष प्रकार की तैयारी नहीं करना पड़ती है, जो सिलेबस में लिखा है वही कि वही आप पढ़ा सकते हैं। अगर आप किसी दिन स्कूल कॉलेज नहीं जाते हैं तो आपका जो भी सिलेबस छूट जाता है आप उन किताबों की सहायता से पढ़ के अपना काम पूरा कर सकते हैं, अपना कार्य उस दिन का पूरा कर सकते हैं। अगर कोई चीज़ आपको समझाई जाती है वो भी समझ में नहीं आती है तो आप उन किताबों के माध्यम से पढ़ के उसे भी आप कंप्लीट कर सकते हैं, समझ सकते हैं। अब इसके दोष क्या क्या हैं, देखिए बात करते हैं हम पाठ्य पुस्तक के क्या दोष है, क्या हानियाँ हैं। इससे क्वेश्चन जरूर आएगा, इसलिए मैंने इसको पूरा पूरा इस वीडियो में कवर किया है कि कुछ भी पूछा जाए नोट करने का बहुत ही कम है आपको, लेकिन समझ लेंगे एक बार तो आसानी से चीज़ें समझ में आएंगी। पाठ्य पुस्तकों में भूल रहने की संभावना रहती है, जिससे छात्रों को देखिए आप क्या होता है जो पढ़ते हो भूलते भूल जाने की संभावना रहती है, तो जिससे छात्रों को क्या होता है कि आपकी जो आपने पढ़ा आपका टाइम वेस्ट हो सकता है अगर आप भूल जाएंगे। इसलिए ही हम आपको बार बार क्या कहते हैं कि जो भी पढ़ें उसका क्या करें, आप रिवीजन करें, क्योंकि अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो आपका क्या होगा, आप भूल जाएंगे और भूल जाएंगे आप तो जो आपने पढ़ने में अपना समय लगाया है वो क्या होगा, वेस्ट चला जाएगा। तो इसके लिए हम आपसे यही कहते हैं बार बार कि रिवीजन करते रहें। अब बात करते हैं हम, देखिए क्या होता है जो पाठ्य पुस्तकों के प्रयोग से शिक्षक की स्मरण शक्ति का विकास अधिक होता है, लेकिन जो अन्य पक्ष होते हैं उनका उतना विकास नहीं हो पाता, ये इसका दोष है। साथ ही साथ क्या होती है, एक अगर आपको जो किताबें दी जाती है तो एक टीचर को यही लगता है कि ये पूरी किताब मुझे इनको इतने टाइम में, चाहे वो टाइम एक साल का हो सकता है या छः महीने का, जो भी आपके मतलब एग्ज़ाम का टाइम रहता है उससे पहले उनका टारगेट रहता है कि इसे पूरा कराना है, तो कई बार वो केवल बस उस टारगेट को पूरा करने में ही लग जाते हैं। यही लिखा है कि इसके अधिक प्रयोग से शिक्षण प्रक्रिया का उद्देश्य पूरा नहीं होता है, क्योंकि संभव है कि छात्र या शिक्षक निश्चित प्रश्नों को पूरा करने तक ही सीमित रहते हैं। मतलब जो सिलेबस है, जितनी किताब है बस उतना ही पढ़ाने का उन्हें रहता है कि बस इतना पढ़ाना है, तो ये भी इसका एक दोष है। साथ ही साथ भूल जाते हैं आप, ये इसका दोष है। अब अगर हम बात करें कि पाठ्य पुस्तकों की क्या उपयोगिता है या क्या महत्व है, तो देखिए अगर हम बात करें पाठ्य पुस्तकों के उपयोगिता आधारित उसकी क्या विशेषता है या उसका क्या महत्व है, तो देखिए अनुभव एवं ज्ञान का भंडार होती है किताबें। बिल्कुल किताब जो होती है वो अनुभव और ज्ञान का भंडार होती है, यही आप नोट कर लीजिए। इसमें कुछ भी अगर एक बार मैं पढ़ देता हूँ, केवल महापुरुषों के विचार, सिद्धांतों के अध्ययन, शोध आदि आधारित निष्कर्ष इत्यादि का संचित भंडार पुस्तकें होती हैं। और ये क्या होती है, अध्यापक, विद्यार्थी और सभी के लिए पुस्तकें क्या क्या होती हैं, लाभकारी होती हैं। तो ये आप केवल पॉइंट नोट कर लीजिए आप इसके अंदर।
निश्चित एवं क्रमबद्ध विषय वस्तु जो भी आपकी किताबें होती है उनमें क्या होता है, जो सिलेबस होता है स्टेप बाय स्टेप दिया जाता है। तो एक तो जो टीचर होते हैं उन्हें पढ़ाने में सुविधा रहती है और साथ ही साथ जो स्टूडेंट रहते हैं उन्हें समझने में ने सुविधा रहती है। यही लिखा कि पाठ्य पुस्तकों का निर्माण इस प्रकार किया जाता है कि विषय वस्तु क्रमबद्धता से जमी होती है, स्टेप बाय स्टेप जमी होती है। अध्यापक को पढ़ाने में और विद्यार्थी को सीखने में अति उपयोगी होती है। सुगमता, सुगमता मतलब क्या होता है कि जो सिलेबस को विभाजित कर दिया जाता है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, स्टूडेंट को अच्छे से समझ में आए, उसकी उस विषय में रुचि विकसित हो और साथ ही साथ वो विषय उसे अच्छा लगे। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा डिवाइड करके पढ़ाया जाता है। तो यह होती है सुगमता। बात करते हैं समय की बचत। बिल्कुल जो आपकी पाठ्य पुस्तकें होती हैं वो क्या करती है, पूरे के पूरे सिलेबस को एक जगह पर ला के आपको दे देती है, मतलब एक ही किताब में आपका पूरा सिलेबस आ जाता है। तो क्या होता है, एक तो जो आपके टीचर और विद्यार्थी दोनों का क्या होता है, टाइम खर्च होने से बच जाता है। तो ये समय को बचाती है पाठ्य पुस्तकें। देखिए अभी भी जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले और इस बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी वीडियोस हम डालें उसका तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। साथ ही साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और देखिए जो भी वीडियो को आपको शेयर करना है उसका स्क्रीनशॉट हमें इस नंबर पर भेज देना है। एक लकी विनर जो होगा उसे ये bal vikas evam shikshasastra की बुक उसके घर पे निःशुल्क में भेज दी जाएगी। अग्रवाल एग्जाम कार्ड की बुक है जो बहुत ही अच्छी है, इसके अंदर संपूर्ण थ्योरी के साथ ही साथ 650 से अधिक प्रश्न है। तो ये बुक आपके घर निःशुल्क में भेज दी जाएगी। अब बात करते हैं हम शिक्षक की पथ प्रदर्शिका, मतलब उन्हें ये गाइड करती हैं किताबें, उसका एक मार्गदर्शन करती है टीचर का, क्या पढ़ाना है, कितना पढ़ाना है, पाठ्यक्रम को समाप्त करने में कितना समय लगेगा, ये सभी जो आपको दिशा निर्देशन का काम करती है टीचर के, इसलिए इसे शिक्षक की पथ प्रदर्शिका कहा जाता है। मतलब उन्हें मार्ग दिखाते हैं कि आपको कितना पढ़ाना है, कब कब तक कितना कंप्लीट हो जाना चाहिए और साथ ही साथ कितना टाइम लगेगा इस सिलेबस को कंप्लीट कराने में। तो आपको जो नोट करना है केवल यह पॉइंट नोट कर लीजिए। देखिए काफ़ी शॉर्ट में नोट्स हम बनवा रहे हैं ताकि आपकी एग्जाम में आपको विद्यार्थियों की पूंजी, बिल्कुल ये सही बात है कि जो विद्यार्थी ज्ञान प्राप्ति के लिए पुस्तकों को जब चाहे खोलकर पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, तो विद्यार्थियों की पूंजी होती है। सो उद्देश्यता मतलब जो भी सो उद्देश्य मतलब जो भी किताबें या पाठ्य पुस्तकें बनाई जाती है वो किसी ना किसी उद्देश्य को ध्यान में रखकर बनाई जाती है, ताकि क्या हो स्टूडेंट का नॉलेज बढ़े। यही कहती है कि जो पाठ्य पुस्तकों की रचना कुछ उद्देश्यों को ध्यान में रखकर की जाती है। भाषा की पुस्तकों में भाषा ज्ञान वृद्धि का उद्देश्य भी होना चाहिए, न केवल सूचना। इनका कहने का मतलब ये है कि अगर कोई भाषा की पुस्तक है तो उसके अंदर भाषा का ज्ञान भी होना चाहिए। ऐसी पुस्तक ना हो जो केवल आपको सूचना भर दे दे लेकिन आपके कोई ज्ञान में वृद्धि ना करे।
तो ये होता है सो उद्देश्य। अब पाठ्य पुस्तकों की आवश्यकता क्यों है भैया, पाठ्य पुस्तकों की आवश्यकता क्यों है? तो देखिए पाठ्य पुस्तकों की आवश्यकता बहुत, एक तो है आपको सबसे पहले तो ज्ञान अर्जन के लिए, मतलब ये आपको ज्ञान को, नॉलेज को बढ़ाती है। साथ ही साथ जो आपकी शैक्षिक स्तर है के अनुसार शिक्षा कराती है, मतलब। और ये पुस्तकें क्या होती है, पुस्तकों के आप किसी को उपहार भी कर सकते हैं, भेंट भी कर सकते हैं। साथ ही साथ अर्जित ज्ञान के स्थायित्व के लिए और आप जो सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। साथ ही साथ ये आपको क्या करती है, एक मार्गदर्शन, एक पथ प्रदर्शन का काम करती है। तो ये सभी पाठ्य पुस्तकें होती है। तो आज के वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और वीडियो को शेयर करके उसका स्क्रीनशॉट हमें भेजें। आप ये बुक को जीत सकते हैं। और ये अगर आपको किसी प्रकार का कोई डाउट आता है तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, साथ ही साथ कमेंट भी आप कर सकते हैं। और अगर अभी भी लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं। Thank you for watching Vijay academy.